हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर 1 जून से 7 जून 2021। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है, तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बात और कहना चाहूंगा आप सभी को कि यदि अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। देखिए वीडियो, अ, बहुत टाइम से नहीं आ रहे थे तो बहुत सारे बच्चों को नोटिफिकेशन नहीं मिल पा रहा है, तो आप लोग एक बार फिर से जो बेल का आइकन होता है उसको एक बार फिर, फिर से जो है वो प्रेस कर लीजिए और उसको जो है वो ऑल नोटिफिकेशन में कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है वो मिल जाए, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं करंट अफेयर में क्या क्या है। तो पहला क्वेश्चन है कि बटरफ्लाई ट्रेजर ऑफ छत्तीसगढ़ पुस्तक का विमोचन किसने किया। देखिए एक इंपॉर्टेंट बुक है ये, ठीक है, बटरफ्लाई ट्रेजर ऑफ छत्तीसगढ़। तो इस बुक का विमोचन किसने किया? तो इस बुक का विमोचन जो है वो भूपेश बघेल जी ने जो है वो किया है। अब ये बुक क्या है तो उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं। तो देखिए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज अपने निवास कार्यालय में मुख्यमंत्री, अ, वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना के शुभारंभ के अवसर पर बटरफ्लाई ट्रेजर ऑफ छत्तीसगढ़ पुस्तक का विमोचन किया। उन्होंने इसके प्रकाशन पर बधाई एवं शुभकामनाएं भी दी है। अब देखिए बटरफ्लाई ट्रेजर ऑफ छत्तीसगढ़ पुस्तक में छत्तीसगढ़ में पाई जाने वाली तितलियों की 170 प्रजाति का वर्णन है। पुस्तक की लेखिका जो है ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए 170 प्रजाति जो है इसके अंदर इसका वर्णन किया गया है और इसकी जो लेखिका है वह है वन संरक्षक संजीता गुप्ता। तो ये दो चीज जो है इसके अंदर में आपको याद रखना है के द्वारा पिछले 10 वर्षों से तितलियों का अध्ययन जो है वो किया जा रहा है, उसी का संक्षिप्त वर्णन जो है वो इस पुस्तक में किया गया है। पुस्तक का नाम 170 प्रजाति की तितलियों का वर्णन और किसने लिखी है तो संजीता गुप्ता ने। ये तीन चीजों को आपको याद रखना है, ठीक है। दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि नीति आयोग सतत विकास लक्ष्य रिपोर्ट के अनुसार बेस्ट परफॉर्मर राज्य में छत्तीसगढ़ का स्थान क्या रहा है। तो देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जितने भी रैंकिंग होती है ना छत्तीसगढ़ की वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो कि आगामी जो भी एग्जाम होगा उसके अंदर में जो है वो पूछे जाने की संभावना जो है वो बनती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा 19वां, ठीक है। तो कौ-, कौन सा स्थान रहा? तो 19वां स्थान रहा है छत्तीसगढ़ का। देखिए नीति आयोग ने राज्यों के सतत विकास लक्ष्य पर रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में आयोग ने एसडीजी को प्राप्त करने की दिशा में राज्यों द्वारा किए गए कार्यों के परिणामों का आकलन जो है वो 0 से 100 के मध्य किया है। इस लिस्ट में छत्तीसगढ़ को परफॉर्मर राज्य घोषित किया गया है। नीति आयोग ने राज्य की योजनाओं की सराहना जो है वो की है। अब 2019 की तुलना में छत्तीसगढ़ की रैंकिंग सुधरी है। 2019-20 में छत्तीसगढ़ का स्थान देश में 21वां था, उसमें सुधार होकर अब यह स्थान जो है वो 19वें स्थान पर जो है वो आ गया। और इसको पॉइंट कितने मिले हैं तो 61 पॉइंट मिले हैं छत्तीसगढ़ को, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, योजना से रिलेटेड ये क्वेश्चन है तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो परिवहन विभाग की नई सुविधा तुहर सरकार तुहर द्वार का वर्चुअल शुभारंभ किसने किया? देखिए कौन सी योजना है, तो तुहर सरकार तुहर द्वार का वर्चुअल जो है वो शुभारंभ किसने किया है? तो ये किया है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने, ठीक है। अब इसके बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा, तो ये क्या है? तो छत्तीसगढ़ सरकार ने राज्य के लोगों को परिवहन विभाग की सुविधाएं मुहैया कराने के लिए तुहर सरकार तुहर द्वार सुविधा की जो है वो शुरुआत की है। इस सुविधा के माध्यम से होगा क्या, तो लोगों को ड्राइविंग लाइसेंस तथा पंजीकरण प्रमाण पत्र सहित परिवहन विभाग की 22 तरह की सेवाओं का जो है वो लाभ घर बैठे मिलेगा, ठीक है। तो ये जो है इस योजना का जो है, इस योजना की जो है सुविधा है कि तुहर सरकार तुहर द्वार सुविधा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महिला टी ट्वेंटी रैंकिंग में भारत की कौन सी बल्लेबाज नंबर एक के स्थान पर बरकरार है? तो देखिए टी ट्वेंटी में जो रैंकिंग है भारत की जो बल्लेबाज की वो है नंबर वन पर, तो वो कौन है इसमें से नाम आपको बताना है। तो उनका नाम है शेफाली वर्मा। क्या नाम है? शेफाली वर्मा, और ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक। तो ये अभी नंबर वन पर है। तो भारतीय महिला टीम की बल्लेबाज शेफाली वर्मा आईसीसी की जारी महिला बल्लेबाजों की टी ट्वेंटी रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर है, बरकरार है। शेफाली के सात सौ छिहत्तर रेटिंग अंक है और उनके तथा दूसरे स्थान पर मौजूद ऑस्ट्रेलिया की बेथ मूनी के बीच में बत्तीस अंकों का जो है वो फासला है, ठीक। तो आपको याद रखना है पहले स्थान पर है शेफाली वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से नीति आयोग के ऊपर है। तो नीति आयोग ने लैंगिक समानता के समानता में छत्तीसगढ़ को कौन सा स्थान जो है वो दिया है? तो लैंगिक समानता में जो है छत्तीसगढ़ पहले स्थान पर है। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ पहले स्थान पर है तो मोस्ट आईएमपी इस क्वेश्चन को टिक कर लीजिएगा, आगामी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक। तो नीति आयोग ने राज्यों की प्रगति संबंधित सतत विकास लक्ष्यों के लिए सूचकांक इंडिया इंडेक्स 2020-21 रिपोर्ट जारी की है, जिसमें लैंगिक समानता में छत्तीसगढ़ टॉप स्टेट बना हुआ है, ठीक। तो बता दें कि नीति आयोग की एसडीजी इंडिया इंडेक्स में सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरण के क्षेत्र में राज्यों की प्रगति के आधार पर उनके प्रदर्शनों को आंका जाता है और उनकी रैंकिंग की जाती है। इस सूचकांक में ओवरऑल रैंकिंग में छत्तीसगढ़ ने पिछली बार के मुकाबले अपने अंकों में भी सुधार किया है और 16 लक्ष्यों में से एक लैंगिक समानता के सभी राज्यों को पीछे छोड़ते हुए छत्तीसगढ़ ने बाजी मारी है और पहले स्थान पर है। तो लैंगिक समानता में जो है छत्तीसगढ़ पहले स्थान पर है। तो ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईएमपी जो है वो टिक कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देश में खनिज ब्लॉकों की नीलामी करने की पहल करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो देखिए देश में खनिज ब्लॉकों की नीलामी करने की पहल करने वाला पहला राज्य जो है इसमें भी छत्तीसगढ़ जो है वो पहले स्थान पर है। तो देखिए छत्तीसगढ़ की जितनी भी रैंकिंग यहाँ पर बताई गई है इस वीडियो में, सारी रैंकिंग को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, इनमें से कोई भी एक क्वेश्चन उठाकर क्वेश्चन में एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है।
तो केंद्रीय खान एवं कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी ने शुक्रवार को छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के साथ में वर्चुअल बैठक की। बैठक में केंद्रीय मंत्री ने देश में सबसे पहले खनिज ब्लॉकों की नीलामी की तैयारी शुरू करने पर छत्तीसगढ़ की तारीफ की। बैठक में जानकारी दी गई कि भारत सरकार प्राथमिकता में खनिज ब्लॉक्स का आवंटन नीलामी के माध्यम से किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। छत्तीसगढ़ राज्य में चरण के तहत अगले दो तीन महीने में लौह अयस्क और चूना पत्थर के कुल 16 नए ब्लॉक्स की नीलामी की तैयारी की जा रही है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोरोना वॉरियर्स पार्क छत्तीसगढ़ में कहां स्थापित किया गया? तो कोरोना वॉरियर्स पार्क जो है वो छत्तीसगढ़ में स्थापित किया गया पुलिस लाइन दुर्ग में। कहां पर? पुलिस लाइन दुर्ग में। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। यादों को संजोने के अपने अपने तरीके होते हैं। पुलिस दुर्ग दुर्ग पुलिस ने कोरोना काल में फर्ज निभाते हुए संक्रमित होकर जान गंवाने वाले छह पुलिसकर्मियों के श्रद्धांजलि स्वरूप पुलिस लाइन में एक पार्क बनाया है। इसका नाम उन्होंने कोरोना वॉरियर्स पार्क रखा है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देश में कुपोषित बच्चों के मामले में छत्तीसगढ़ कौन से स्थान पर है? ये भी देखिए, जितने भी क्वेश्चन अभी तक यहाँ पर लिए गए हैं सभी लगभग लगभग रैंकिंग से रिलेटेड है, तो इसलिए ये ये वीडियो जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसको आप आईएमपी टिक करके अच्छे से जो है वो याद कर लीजिएगा कि देश में कुपोषित बच्चों के मामले में छत्तीसगढ़ कौन से कौन से स्थान पर है। तो यहाँ पर देखिए एक पिक है, इसमें आप अच्छे से देखिए तो इसमें छत्तीसगढ़ कौन से स्थान पर दिख रहा है? तीसरे स्थान पर। तीसरे स्थान पर थर्टी सॉरी सैंतीस हजार दो सौ उनचास जो केस है यहाँ पर छत्तीसगढ़ के अंदर में, ठीक है, कुपोषित मामले में तो तीसरे स्थान पर जो है वो छत्तीसगढ़ दिख रहा है। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा तीसरे स्थान पर जो है वो छत्तीसगढ़ को रखा गया है। इसके बाद नौवां क्वेश्चन है कि Indus best mega food park की स्थापना कहाँ की गई है? तो Indus best mega food park की स्थापना जो है वो तिल्दा में की गई है। तिल्दा में जो ग्राम है वहां पर की गई है, तो उसका नाम भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। तो देखिए, केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल की अध्यक्षता में आयोजित कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ के रायपुर जिला के तिल्दा विकासखंड स्थित ग्राम बेमता सरोरा में Indus best mega food park का वर्चुअल शुभारंभ जो है वो किया है। तो ये आपको याद रखना है, नरेंद्र सिंह तोमर ने जो है वो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के साथ में जो है वो तिल्दा में जो है वो इंडस मेगा फूड पार्क का वर्चुअल जो है शुभारंभ किया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बनकर निकलता है। यहाँ पर देखिए ये वाला जो वीडियो है इसमें लगभग लगभग सभी में जो है वो रैंकिंग से रिलेटेड जो है वो क्वेश्चन है, ठीक है। तो जितने भी स्थान है छत्तीसगढ़ के इंडेक्स में या जो भी क्वेश्चन हमने यहाँ पर बताया वो सारे के सारे लगभग लगभग इंपॉर्टेंट है। तो सारे क्वेश्चनों को थोड़ा सा अच्छे से देखिएगा और याद करके रखिएगा, कॉपी में नोट डाउन करके रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, तो इसका जो है आंसर जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर बताइएगा। पिछले क्वेश्चन का भी जो आंसर है लगभग सभी बच्चों ने जो है वो सही आंसर दिया था, ठीक है।
तो इस क्वेश्चन का भी आंसर लगभग लगभग आप सभी जो है वो सही देंगे, क्योंकि ये कई बार हमने किया हुआ क्वेश्चन है। तो मुख्यमंत्री ने पाटन में स्वामी आत्मानंद की जयंती के अवसर में कौन सी योजना की घोषणा की है? तो यहाँ पर जो है देखिए ऑप्शन दिए गए हैं, तो इससे आपको जो है कमेंट सेक्शन में बताना है कि कौन सा जो है वो सही ऑप्शन है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। जितने भी क्वेश्चन जो है करंट अफेयर के पार्ट्स में लिया जाता है वो सारे के सारे लगभग इंपॉर्टेंट होते हैं। देखिए डेली करंट अफेयर के लिए आप बोल रहे हैं तो डेली करंट अफेयर इस टाइम पर जो है छत्तीसगढ़ में इतने क्वेश्चन निकल कर नहीं आते कि डेली करंट अफेयर जो है वो बनाया जा सके, इसलिए वीकली में जो है वो बनाया गया है। तो वीकली में इतने करंट अफेयर जो है इंपॉर्टेंट थे जिनको हमने इस वीडियो में कवर कर लिया है, ठीक है। इसी प्रकार जो है वीकली करंट अफेयर जो है वो इंपॉर्टेंट जो है वो अपडेट किया जाएगा, और इसके साथ साथ में कोई टॉपिक यदि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो उसका भी एक वीडियो जो है वो सेपरेट जो है वो बनाया जाएगा, ठीक। तो आज की वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।